Hampi विश्व धरोहर तो है, भारतीय विरासत भी है, इसलिए भारतीय गवर्नमेंट ने 50 के नोट पे वहाँ का फोटो छापा है। ये सरकार का बहुत अच्छा काम है। Hampi तुंगभद्रा नदी के किनारे बसा हुआ एक विशाल साम्राज्य था। अब तो उतना अच्छा नहीं रहा जितना अच्छा उस समय हुआ करता था, पर अभी भी दर्शनीय है। इसकी स्थापना बुक्का दो भाइयों ने किया था, जिनका नाम बुक्का और हरिहरन थे। ये वीडियो आप पूरा देखिए तो आपको ये भारतीय विरासत की गौरव महसूस होगा। इन दोनों भाइयों का साम्राज्य, विजयनगर का साम्राज्य पूरा कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु तक फैला हुआ था। उन्होंने पेयजल की व्यवस्था और चित्रकारी की मंदिरों का निर्माण ऐसे ऐसे अद्भुत ढंग से किए हैं जो अभी भी देख कर करके गर्व महसूस होता है। जैसे विरूपाक्ष मंदिर, जो भगवान शंकर के समर्पित मंदिर है। इस मंदिर का भव्य दर्शन कीजिए, इनकी चित्रकारी को देखिए, इनकी मूर्तियों को किस तरह बनाया गया है पत्थरों से काट करके। एकदम अकथनीय इंजीनियरिंग वास्तुकला का कितना अच्छा उदाहरण है। विजय विठाला मंदिर, भगवान विष्णु का समर्पित ये मंदिर, एक ग्रेनाइट से पत्थरों से बनाया गया ये पिलर, इस पे इन पे थप थप करने से सारे गामा का ध्वनि सुनाई पड़ता है, मंदिर की घंटियों की आवाज सुनाई पड़ता है। कैसी उत्तम इंजीनियरिंग उस जमाने का था, कैसा साम्राज्य था, पर मुगलों को ने इस साम्राज्य को तहस नहस कर दिया। फिर भी अभी वहां देखने लायक बहुत कुछ है। वहां जाकर के कोरांकल राइड तुंगभद्रा नदी में कीजिए, वो बांस की बनी हुई नौका पे तो आपको प्रकृति का, पहाड़ों का क्या आनंद मिलेगा जो आप जीवन भर उसे याद रखेंगे। उस पहाड़ियों पे अंजना नाम की पहाड़ी है जहां भगवान हनुमान का जन्म हुआ था। इस एरिया को किष्किंधा भी कहते हैं। रामायण में इसका सुंदर वर्णन है, जहां भगवान राम को हनुमान जी मिले थे और सुग्रीव जी मिले थे। और पुष्पा सागर शास्त्रों में वर्णन आता है एक तालाब के बारे में जो पुष्पा सागर कहते हैं, इसका वर्णन किया हुआ है। यहाँ के प्रकृति का यही नहीं, प्रकृति ने किस तरह इसको वैभवशाली रीच बनाया है। यहाँ का सनसेट, यहाँ का वातावरण, यहाँ का सब कुछ, यहाँ के पेड़ पौधे देखने में जो हर्ष आनंद आता है वो आप जीवन भर आप याद रखें। जब भी आपको टाइम मिले तो hampi जाएं। ये सड़क मार्ग से, ये एरोप्लेन मार्ग से और रेलवे से जुड़ा हुआ, और वहाँ का इस साम्राज्य का आनंद लें। ये वीडियो अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।